वीडियो में आप APA style 7th edition में पेपर formatting सीखेंगे। जो टॉपिक्स इस वीडियो में मैं कवर करूँगी उसमें बेसिक पेज सेटअप है, देन title page आप क्रिएट करना सीखेंगे, पैराग्राफ अलाइनमेंट एंड Indentation सीखेंगे, Block Quotations के बारे में सीखेंगे, हेडिंग्स की formatting सीखेंगे एंड देन reference list को सेटअप करना सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम बेसिक सेटअप से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम मार्जिन ऐड कर लेते हैं। तो मार्जिन ऐड करने के लिए आपने लेआउट टैब पे क्लिक करना है एंड देन आपने क्लिक करना है मार्जिन पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एम एस वर्ड में बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो होता है नॉर्मल, और नॉर्मल का जो साइजेस होते हैं वो 2.54 सेंटीमीटर ऑल साइड से होते हैं, top bottom left and right पे। APA style में जब आप formatting कर रहे होते हैं तो उसमें आपको मार्जिन जो है वो 1 इंच अप्लाई करना होता है ऑल साइड्स पे। तो 2.54 सेंटीमीटर इक्विवेलेंट होता है 1 इंच के, तो इसलिए आपने इसको यहाँ से नॉर्मल ही को सिलेक्ट करना है। अब आप देख सकते हैं कर्सर मेरा वहीं पे ब्लिंक कर रहा है जहाँ पे पहले कर रहा था, क्योंकि एम एस वर्ड में बाय डिफ़ॉल्ट जो मार्जिन सिलेक्टेड होता है वो 1 इंच होता है। तो यहाँ तक हमारा पेज मार्जिन जो है वो ऐड हो चुका है। अब बारी आती है Font की, तो आपने अगेन होम टैब पे क्लिक करना है एंड देन Font ग्रुप में आपको यहाँ पे डिफरेंट फॉन्ट्स नज़र आ रहे हैं। आपने इस डाउनवर्ड एरो पे क्लिक करना है और ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन हो जाएगी। APA में एक्सेप्टेबल जो फॉन्ट्स हैं वो उसमें है first of all Times New Roman, Arial, Georgia and Calibri. आप इन 4 फॉन्ट्स को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप टाइम्स न्यू रोमन यूज़ कर रहे हैं तो इसके लिए आपको 12 साइज़ इसका रखना पड़ेगा। अगर आप एरियल यूज़ कर रहे हैं तो इसके लिए आपको 11 पॉइंट इसका साइज़ जो है वो सेट करना पड़ेगा। अगर आप जॉर्जिया और कैलिब्री कर रहे हैं तो इसके लिए भी आपको इसका जो Font साइज़ है वो 11 रखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से टाइम्स न्यू रोमन कर रही हूँ एंड देन इसका Font साइज़ जो है वो मैंने यहाँ से 12 जो है वो सिलेक्ट कर लिया। अगेन आपने यहाँ से डाउनवर्ड एरो पे क्लिक करेंगे और आपको यहाँ से 12 इसको चूज़ कर लेंगे। अब बारी आती है Line Spacing की। APA में आपको जो Line Spacing ऐड करनी पड़ती है वो डबल Line Spacing करनी पड़ती है, तो वो आप कैसे करेंगे? पैराग्राफ ग्रुप में आपको ऑप्शन नज़र आएगी लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग की, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है एंड देन यहाँ से आपने चूज़ कर लेना है 2.0। इस तरह से आपकी Line Spacing डबल हो जाएगी एंड देन अगेन आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपने चूज़ कर लेना है रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ को, क्योंकि APA में पैराग्राफ्स के इन बिटवीन एक्स्ट्रा स्पेसेस अलाउ नहीं होती। तो यहाँ तक आपका जो बेसिक पेज का जो सेटअप है वो यहाँ तक कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम मूव करते हैं Title Page की तरफ। तो Title Page के बेसिक कुछ एलिमेंट्स होते हैं, हम उनको फॉलो करते हैं। फर्स्ट एलिमेंट आता है Page नंबर। तो Page नंबर को ऐड करने के लिए आपने पेज के टॉप पे डबल क्लिक करना है and header and footer section आपका ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे ऑप्शन नज़र आएगी Page नंबर की, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, देन टॉप ऑफ पेज को आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपको थर्ड ऑप्शन नज़र आएगी प्लेन नंबर 3, जहाँ पे आपको नंबर जो है वो अलाइन हुआ हुआ राइट साइड पे, आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Page नंबर ऐड हो चुका है, टॉप ऑफ द पेज और राइट साइड पे आपका Page नंबर जो है वो ऐड हो चुका है। अब आप इस हेडर एंड फुटर सेक्शन को क्लोज कर सकते हैं, यहाँ पे क्लोज की ऑप्शन अवेलेबल है, आप इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं या पेज पे आप कहीं पे भी डबल क्लिक करेंगे तो आप हेडर एंड फुटर सेक्शन से बाहर आ जाएंगे।
अगेन इसको मैं क्लोज़ कर देती हूँ। हमने three to four extra lines add करनी है, तो वो लाइंस ऐड करने के लिए आपने हिट करना है इंटर थ्री टू फोर टाइम्स। तो one time, two, three and four. यहाँ पे हमने फोर एम्प्टी लाइंस ऐड कर ली हैं। अब आपने यहाँ से पैराग्राफ में आपको ऑप्शन नज़र आएगी सेंटर की, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, आपका कर्सर जो है वो सेंटर में अलाइन हो जाएगा। एंड देन आपने यहाँ पे ये जो बी लिखा हुआ है बोल्ड, आपने इसको इनेबल कर देना है। आप कंट्रोल बी से भी काम कर सकते हैं या सिंपली आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो टेक्स्ट है वो बोल्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे जहाँ पे कर्सर ब्लिंक कर रहा है, आपने यहाँ पे अपनी डॉक्यूमेंटेशन का टाइटल ऐड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने मेन टाइटल ऐड करना है एंड देन कॉलन के बाद सब टाइटल आपका आ जाएगा। तो हम ऐड कर लेते हैं अपना टाइटल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो फर्स्ट पे आ रहा है मेरा कॉलन से पहले, ये मेरा मेन टाइटल था एंड देन कॉलन के बाद मेरा सब टाइटल आ चुका है। इस तरह से आपने टाइटल ऐड करना है और अगर आपका टाइटल लेंथ ही है तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेकंड लाइन पे मूव हो जाएगा। जब आप टाइटल ऐड कर लेंगे उसके बाद आपने हिट करना है इंटर और आपका कर्सर जो है वो न्यू लाइन पे आ जाएगा। अगेन यहाँ पे आपने एक्स्ट्रा लाइन ऐड करनी है तो इसलिए वन टाइम अगेन आपने हिट करना है इंटर को और अब यहाँ पे आपने ऑथर नेम्स ऐड करने हैं, बट उससे पहले आपने अगेन यहाँ से बोल्ड को आपने डिसेबल कर देना है। अब यहाँ पे आपने ऑथर नेम्स ऐड करने हैं, तो मैं यहाँ पे वो ऐड कर लेती हूँ। फर्स्ट नेम मैंने ऐड कर लिया ऑथर का जो कि था जॉन पीटर स्मिथ, और जॉन फर्स्ट नेम आपका एज इट इज़ आएगा। मिडिल नेम का आपने सिर्फ इनिशियल लिखना है एंड देन आपका लास्ट नेम आ जाएगा। अगर आपके टू ऑथर्स हैं तो आपने एंड लिखना है एंड देन आपने सेकेंड नेम यहाँ पे ऐड करना है। सेकंड नेम भी आ चुका है। अगेन आपने first name as it is लिखना है, मिडल नेम का इनिशियल लिखना है एंड लास्ट नेम आ जाएगा। अगर आपके ऑथर ज़्यादा हैं तो आपने second last name and last name के इन बिटवीन एंड प्लेस करना है, बाकी सबके स्टार्टिंग में आपने कोमा ऐड करना है। तो यहाँ पे हमारे ऑथर नेम्स भी आ चुके हैं। अगेन आपने हिट करना है इंटर और आपके न्यू लाइन पे आपने एफिलिएशन ऐड करनी है। तो एफिलिएशन क्या है कि आपने फर्स्ट ऑफ ऑल अपने डिपार्टमेंट का नेम लिखना है, comma and then university name, तो हम वो ऐड कर लेते हैं, department of IT comma and then name of the university आपका यहाँ पे आ जाएगा। आपने यहाँ पे department name comma university name add करना है। देन अगेन आपने हिट करना है इंटर और नेक्स्ट लाइन पे आपने लिखना है course number and course name. तो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ course number colon and then आपने ऐड करना है कोर्स नेम।
जो यूनिवर्सिटी ने आपको कोर्स प्रोवाइड किया हुआ है आपने यहाँ पे वही नंबर एंड नेम लिखना है। अगेन आपने हिट करना है यहाँ पे इंटर एंड देन आपने यहाँ पे इंस्ट्रक्टर नेम लिखना है। अगर तो आप यूनिवर्सिटी स्टूडेंट हैं तो ऑफकोर्स आपके जो टीचर हैं या इंस्ट्रक्टर हैं वो प्रोफेसर होंगे, तो आपने स्टार्ट करना है doctor and then professor name. यहाँ पे आपने प्रोफेसर नेम ऐड करना है। Again same as it is, आपने first name as it is लिखना है, मिडिल नेम का इनिशियल आएगा एंड देन लास्ट नेम। आपने यहाँ पे प्रोफेसर नेम ऐड करना है, देन हिट करना है इंटर और यहाँ पे आपने ड्यू डेट ऐड करनी है, जो भी आपकी डॉक्यूमेंटेशन की ड्यू डेट है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आ जाएगा आपका मंथ, देन, अ, जो भी डेट होगी वो आएगी एंड देन आपने ये लिखना है। यहाँ तक आपका जो Title Page है वो ऐड हो चुका है और Title Page के जो बेसिक एलिमेंट्स हैं वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें फर्स्ट एलिमेंट था हमारा पेज नंबर, देन था 3 टू 4 एक्स्ट्रा लाइंस ऐड करने के बाद आपने ऐड करना था यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइटल, देन यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा लाइन ऐड करनी थी और उसके बाद आपने ऐड करना था ऑथर नेम। नेक्स्ट आपने एफिलिएशन ऐड करनी थी जहाँ पे हमने लिख लिया department name and university name. Next आपने course number and course name लिखा, देन डाउनवर्ड आपने मूव करते हैं और यहाँ पे आपने प्रोफेसर नेम लिखा और जो भी आपके इंस्ट्रक्टर नेम था या सुपरवाइजर नेम था एंड देन आपने यहाँ पे लिखना है असाइनमेंट ड्यू डेट। तो यहाँ तक हमारा जो Title Page है वो क्रिएट हो चुके हैं। अब आपने कंट्रोल प्लस इंटर को प्रेस करना है और न्यू पेज पे आप मूव कर जाएंगे। अगेन आपने फर्स्ट पेज पे आना है, Title Page पे, और यहाँ पे जो भी आपके डॉक्यूमेंट का टाइटल है आपने इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है। आप कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर सकते हैं या फिर आप इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी ऑप्शन है कॉपी की, आप इसके ऊपर क्लिक करें एंड देन आपने नेक्स्ट पेज पे सेकंड जो आपका पेज है आपने इसके ऊपर आके पेस्ट कर देना है। कंट्रोल वी से पेस्ट कर सकते हैं या अगेन आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके पेस्ट कर दें। अगेन यहाँ पे आप देख रहे हैं कर्सर जो है वो, अ, मिड में जो है सेंटर में, अ, ब्लिंक कर रहा है। आपने इसको अलाइन करना है लेफ्ट साइड पे और यहाँ से इसको बोल्ड को भी आपने अनचेक कर देना है या कंट्रोल बी से भी आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपने जो का जो टाइटल है वो फर्स्ट पे आएगा और इसके बाद आपने इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ्स को ऐड करना है। यहाँ पे आपने इंट्रोडक्शन की हेडिंग नहीं देनी क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे आपने जो टाइटल है वो आपने ऐड किया हुआ है। अब आपने यहाँ पे सिंपल पैराग्राफ्स में अपने डॉक्यूमेंट का या research रिपोर्ट का बैकग्राउंड कॉन्टेक्स्ट वगैरह ऐड करना है। तो वो ऐड करने के लिए यहाँ पे मैं, अ, डमी पैराग्राफ ले लेती हूँ। मैं यहाँ पे फंक्शन कॉल कर लेती हूँ रैंड का और मुझे यहाँ पे 3 पैराग्राफ्स चाहिए और उनकी 4 लाइंस होनी चाहिए। यहाँ पे मैं डमी पैराग्राफ ऐड कर रही हूँ। ऑफकोर्स यहाँ पे आपने अपना इंट्रोडक्शन ऐड करना है, आप इसका बैकग्राउंड दे सकते हैं, कॉन्टेक्स्ट दे सकते हैं जो भी आपकी research रिपोर्ट का है। अगेन यहाँ पे मेरा डमी टेक्स्ट ऐड हो चुका है। जो भी आप पैराग्राफ्स ऐड करेंगे तो यहाँ पे अब आप सीखेंगे किस तरह से आप पैराग्राफ की अलाइनमेंट कर सकते हैं। तो पैराग्राफ की अलाइनमेंट फर्स्ट ऑफ ऑल आपने पैराग्राफ के स्टार्टिंग में क्लिक करना है एंड देन आपने कीबोर्ड से टैब की को प्रेस करना है। तो यहाँ पे 0.5 इंच की आपकी Indentation ऐड हो जाएगी लेफ्ट साइड पे। ईच पैराग्राफ जो है उसकी Line Spacing 2.0 होनी चाहिए और इसको आपने अलाइन करना है टूवर्ड्स लेफ्ट साइड। तो वो कैसे करेंगे, आप पैराग्राफ पे क्लिक करोगे, देन पैराग्राफ ऑप्शन में आपने इसको अलाइन करना है लेफ्ट साइड पे और इसकी Line Spacing जो है वो 2.0 होनी चाहिए। अगेन आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं Line Spacing ऑलरेडी हमने 2.0 सेलेक्ट की हुई है। तो होल डॉक्यूमेंट में जो आपकी Line Spacing होगी वो थ्रू आउट आपकी 2.0 ही रहेगी। तो यहाँ पे हमने Line Spacing भी ऐड कर ली है। पैराग्राफ के हमने फर्स्ट लाइन को इंडेंट करना है 0.5 इंच, देन Line Spacing जो है वो उसकी होनी चाहिए 2.0 और लेफ्ट साइड पे इसको अलाइन करना है। तो यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ की हमारी अलाइनमेंट हो चुकी है। सेकंड पैराग्राफ पे मूव करते हैं। सेकंड पैराग्राफ के अगेन आपने स्टार्टिंग में क्लिक करना है, देन आपने प्रेस करना है टैब की और 0.5 इंच आपकी Indentation ऐड हो चुकी है। अगेन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड पे इसको अलाइन किया हुआ है और इसकी जो Line Spacing है वो 2.0 ही रहेगी क्योंकि हमने ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ है। अब हम मूव करते हैं Block Quotation पे। जब भी आप कोटेशंस ऐड करेंगे Block Quotation, तो अब आप उनको कैसे अलाइन करेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये जो थर्ड पैराग्राफ है मेरा, ये मेरे पास कोई भी, अ, Block Quotation है, मैं इसको कर लेती हूँ पी ट्वेंटी। फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक कोटेशन है, तो अब इसको मैं कैसे करूँगी, आपने उस कोटेशन पे डबल क्लिक करना है एंड देन पैराग्राफ के ग्रुप में आपको नज़र आएगा यहाँ पे इंक्रीज इंडेंट की ऑप्शन, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड से आपका होल जो Block Quotation थी वो इंडेंट हो जाएगी 0.5 इंच। तो यहाँ पे आपका जो कोटेशन है वो इंडेंट हो चुकी है और अगेन ये लेफ्ट साइड पे अलाइन होनी चाहिए और इनकी जो Line Spacing होगी वो 2.0 ही होनी चाहिए। तो इस तरह से Block Quotations को भी अलाइन कर सकते हैं। सिर्फ आपने स्टार्टिंग में क्लिक करना है एंड पैराग्राफ के ग्रुप में आपको नजर आएगी ऑप्शन इंक्रीज इंडेंट, आप इसको क्लिक करेंगे तो होल जो आपकी कोटेशन होगी वो इंडेंट हो जाएगी 0.5 इंच की। तो यहाँ तक आपकी पैराग्राफ Indentation भी आपने सीख लिया एंड Block Quotation भी आपने सीख लिया। अब मूव करते हैं कि आपने हेडिंग्स की किस तरह से formatting करनी है। तो ऑफ कोर्स यहाँ पे इंट्रोडक्शन तो हमने ऐड कर ली है। अगेन यहाँ पे आप डिफरेंट हेडिंग्स होंगी आपकी, जैसे हो गया आप डिस्कशंस ऐड करेंगे, कंक्लूजन्स हो गए, रिकमेंडेशंस वगैरह हो जाएंगे, लिमिटेशंस, स्कोप्स हो गए, ऑब्जेक्टिव्स हो गए, आपके research रिपोर्ट्स की डिफरेंट हेडिंग्स होंगी। तो अब उन हेडिंग्स के जो लेवल्स हैं उनकी formatting आप सीखेंगे। तो उसके लिए अगेन मैंने यहाँ पे, अ, डमी टेक्स्ट लिया हुआ है, उसी को मैं कॉपी करूँगी। अगेन यहाँ पे मेरा टेक्स्ट ऑलरेडी है, इसी को मैं कॉपी करूँगी और इसके ऊपर मैं formatting अप्लाई करूँगी। कंट्रोल सी से इसको कॉपी करेंगे और यहीं पे इसको पेस्ट कर लेते हैं। तो APA में formatting की हेडिंग्स की formatting आपको लेवल 5 तक की formatting आपको दी जाती है। अगर तो आप लेवल 1 हेडिंग दे रहे हैं, मींस कि मेन हेडिंग है, तो उसकी formatting आप कैसे करेंगे, वही सेम थिंग है जैसे आपने टाइटल की जो formatting थी वही लेवल 1 हेडिंग की भी है, क्योंकि ये मेन हेडिंग थी। तो आप कैसे करेंगे, अगेन लेवल 1 हेडिंग मेन हेडिंग को आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे इसको आप सेंटर अलाइन करेंगे, इसको आप बोल्ड करेंगे। अगेन यहाँ से आप इसको बोल्ड को इनेबल कर देंगे और टाइटल केस हेडिंग होगी। टाइटल केस हेडिंग मतलब कि ईच वर्ड का जो इनिशियल लेटर होगा वो कैपिटल होना चाहिए। अगर तो प्रपोजिशंस वगैरह हैं तो वो आपकी स्मॉल आ सकती हैं, अदरवाइज आपके, अ, हेडिंग के ईच वर्ड का इनिशियल लेटर जो है वो कैपिटल होगा। जो भी टेक्स्ट होगा वो न्यू लाइन से ऐड होगा एज ए न्यू पैराग्राफ। और इसको भी आपने अगेन यहाँ पे टैब की से इसको इंडेंट कर देना है पॉइंट फाइव इंच। अगेन इसके जो पैराग्राफ है same as it is two point zero इसकी Line Spacing होगी और लेफ्ट साइड पे ये अलाइन होगा। लेवल टू हेडिंग जो है वो सब हेडिंग है लेवल वन हेडिंग की। तो आप इसकी formatting कैसे करेंगे, अगेन आपने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने इसको लेफ्ट साइड पे ही अलाइन रहने देना है, आपने इसको बोल्ड करना है। और टाइटल केस हेडिंग मीन्स कि ईच वर्ड का इनिशियल लेटर जो है वो कैपिटल होगा और जो भी आपका टेक्स्ट होगा वो न्यू लाइन से स्टार्ट होगा, as a new paragraph start होगा। सिर्फ आपने इसको टैब की से इसको इंडेंट कर देना है point five inch. Again same paragraph की formatting आपने इसके ऊपर अप्लाई कर लेनी है। अब आ रही आती है लेवल थ्री हेडिंग की, तो लेवल थ्री हेडिंग के लिए अगेन आपने इस हेडिंग को सिलेक्ट कर लेना है और लेवल थ्री हेडिंग जो है ये सब हेडिंग होगी लेवल टू हेडिंग की। अगेन यहाँ से भी इसको हमने लेफ्ट साइड पे ही अलाइन रहने देना है, आपने इसको बोल्ड करना है, देन आपने इसको इटैलिक करना है। यहाँ पे इटैलिक की ऑप्शन आपको नज़र आ रही है आई की, आप इसको कंट्रोल प्लस आई भी कर सकते हैं। तो इसको आपने इटैलिक करना है। अगेन टाइटल केस हेडिंग होगी और ईच जो टेक्स्ट होगा इसका वो न्यू लाइन से स्टार्ट होगा as a new paragraph. Again आपने इसको भी टैप कर देना है और ये आपका पैराग्राफ जो है वो ऐड हो चुका है। अब मूव करते हैं हम लेवल फोर हेडिंग की। लेवल फोर जो है वो सब हेडिंग है लेवल थ्री की। अगेन आपने इस हेडिंग को सिलेक्ट करना है, आपने इसको इंडेंट करना है। तो इंडेंट कैसे करेंगे, इसको सिलेक्ट करने के बाद आपने टैब की प्रेस करनी है और ये इंडेंट हो जाएगी। अब आपने इसको बोल्ड करना है and then title case heading, वही चीज़ कि आपने हेडिंग का जो वर्ड्स हैं, ईच वर्ड है उसका इनिशियल लेटर आपने कैपिटल करना है। तो और यहाँ पे इंडेंट करने के बाद जो भी आपका टेक्स्ट ऐड होगा वो न्यू लाइन से नहीं होगा बल्कि सेम लाइन से स्टार्ट होगा। तो अगेन यहाँ से इसको हमने सेम लाइन से ही स्टार्ट करना है। प्रीवियस हेडिंग्स में हमने न्यू लाइन पे टेक्स्ट ऐड करना होता था, बट लेवल फोर और लेवल फाइव पे हमने जो टेक्स्ट ऐड करना है वो सेम लाइन से ही ऐड करना है। अब बारी आती है लेवल फाइव हेडिंग की। लेवल फाइव जो है वो लेवल फोर की सब हेडिंग है। अगेन आपने लेवल फाइव को सिलेक्ट करना है, आपने इसको इंडेंट करना है। अगेन आप टैब की को प्रेस करेंगे। अब इसको आपने बोल्ड भी करना है और इटैलिक भी करना है। बोल्ड करेंगे कंट्रोल प्लस बी से प्रेस कर सकते हैं और आप इटैलिक करने के लिए कंट्रोल प्लस आई प्रेस कर सकते हैं या Font में आपको यहाँ पे ऑप्शन नज़र आ रही है इटैलिक की, आपने इसको क्लिक करना है। अगेन यहाँ पे जो भी आपका टेक्स्ट होगा वो न्यू पैराग्राफ से स्टार्ट नहीं होगा बल्कि सेम लाइन से स्टार्ट होगा। तो इस तरह से आप के डिफरेंट हेडिंग्स की formatting कर सकते हैं। लेवल वन से लेके लेवल फाइव तक जो आपके हेडिंग्स हैं उनकी आप formatting कर सकते हैं। अब मूव करते हैं हम reference list की तरफ। जब भी आपकी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो जाएगी तो लास्ट जो पेज है उसमें आप reference list को क्रिएट करेंगे। तो reference list को हम क्रिएट कर लेते हैं। लास्ट पेज पे हम मूव कर जाएंगे एंड देन यहाँ पे आपने इसको करना है सेंटर अलाइन और आपने इसको कर देना है यहाँ से बोल्ड। कंट्रोल प्लस बी भी प्रेस कर सकते हैं एंड देन यहाँ पे आपने लेबल ऐड करना है रेफरेंसेस का।
देन आपने हिट करना है इंटर एंड देन आपने इसको अलाइन कर देना है लेफ़्ट साइड पे और आपने इसको बोल्ड नहीं करना, इसलिए अगेन आपने इस बोल्ड के ऊपर क्लिक करना है। तो APA रेफरेंसेस के ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो क्रिएट कर चुकी हूँ कि किस तरह से आप किसी भी वेबसाइट का रेफरेंस APA में लिख सकते हैं, किस तरह से आप किसी भी बुक का रेफरेंस लिख सकते हैं और किस तरह से आप गूगल स्कॉलर के थ्रू APA रेफरेंस गेट कर सकते हैं। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने एक reference list क्रिएट की हुई है, इसी की मैं formatting आपको करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मेरे रेफरेंसेस हैं कुछ, इन्हीं के ऊपर मैं formatting अप्लाई करूँगी। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेती हूँ और इसको मैं पेस्ट कर देती हूँ रेफरेंसेस के बिलो। Reference list में अगेन डबल लाइन होना चाहिए, तो डबल Line Spacing के लिए अगेन हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं होल reference list को and then line and paragraph spacing में आपने इसको 2.0 इसको सिलेक्ट कर लेना है। Line Spacing जो आ जाएगी reference list की वो 2.0 आ जाएगी। अब हमने इसको सॉर्टिंग करनी है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के असेंडिंग ऑर्डर में, क्योंकि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में हमारे पास जो रेफरेंसेस है वो आ जाएँ। तो वो कैसे आएंगे, अगेन आपने पैराग्राफ के ग्रुप में आपको नज़र आएगी ऑप्शन सॉर्ट, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्स्ट के बेस पे ही हम इसको कर रहे हैं, इसकी सॉर्टिंग, और इसको यहाँ से आपने असेंडिंग को चेक मार्क करना है एंड देन आपने क्लिक करना है ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी जो reference list है वो असेंडिंग ऑर्डर में आ जाएगी, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आ जाएगी। अब आप सीखेंगे किस तरह से आप रेफरेंसेस को hanging indent कैसे करते हैं। तो आपने होल reference list को आपने सिलेक्ट कर लेना है एंड देन पैराग्राफ के यहाँ पे आपको एरो नज़र आ रहा है पैराग्राफ सेटिंग्स, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है एंड देन Indentation में आपको यहाँ पे ऑप्शन नज़र आ रही है स्पेशल, जिसको अभी ये सिलेक्टेड है नन, आपने इस डाउनवर्ड एरो को क्लिक करना है एंड देन आपने करना है क्लिक hanging पे। और hanging यहाँ पे आप देख सकते हैं बाय 1.27 सेंटीमीटर है, तो 1.27 सेंटीमीटर इक्विवेलेंट है 0.5 इंच के एंड देन आपने क्लिक करना है ओके के ऊपर। तो अब आप देख सकते हैं कि आपकी जो reference list है वो hanging Indentation में भी आ चुकी है, आपकी reference list जो है वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आ चुकी है और आपने इसकी जो Line Spacing थी वो आपने डबल की है। तो इस तरह से आप APA style में अपने पेपर को या डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट कर सकते हैं ईजी वे में।